Hello everyone, welcome to ShaNaaz skin care. Vitamin E एक ऐसा विटामिन है जो आपकी ओवरऑल बॉडी के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। आपको सर से लेके पाँव तक ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे पहुंचाता है। तो चलिए आज मैं आपको इसके फ़ायदे के बारे में बताती हूँ विदाउट एनी टाइम वेस्ट। सबसे पहले स्किन के लिए मैं आपको बताना चाहूँगी, ये आपकी स्किन को जो है फाइन लाइंस को रिड्यूस करता है, रिंकल को रिड्यूस करता है, कोलेजन प्रोडक्शन को प्रमोट करता है, इंक्रीज़ करता है। ये कोलेजन वही प्रोटीन है जो आपकी स्किन को यंग, ब्राइट, ग्लोइंग बनाता है। उसके बाद ये जो है एजिंग स्पॉट जो होता है, प्री मेच्योर एजिंग, समय से पहले जो एजिंग होने लगती है या बहुत जो भी नॉर्मल एजिंग हो रही है उसको वो डिले करता है। इसके लिए फ़ायदा, इसका ये फ़ायदा होता है। इसके अलावा ये ब्लड सर्कुलेशन को, आपकी स्किन में जो है ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज़ करता है, स्किन की डलनेस और ड्राइनेस को रिड्यूस करता है। आपकी स्किन में इलास्टिसिटी जो होती है, जो टाइटनेस होती है उसे उसे बढ़ाता है, सो that आपकी स्किन ज़्यादा शैगी ना लगे। शैगी लगने की वजह से भी कई बार आपकी स्किन काफ़ी एजेड लगती है, तो उस चीज़ को भी ये ख़त्म करता है, आपकी स्किन को ग्लोइंग ग्लोइंग बनाता है। तो ये थे स्किन से रिलेटेड फ़ायदे। मतलब ये आपकी स्किन को ओवरऑल सभी तरीके से जो भी परेशानी स्किन की होती है वो सभी परेशानी को ख़त्म करता है। अगर हम बालों की बात करें तो ये बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ट्रस्ट मी गाइस, अगर आप इसे यूज़ करते हैं अपने हेयर ऑयल के साथ या डायरेक्टली इसका ऑयल अप्लाई करते हैं तो आपके बालों को, हेयर ग्रोथ को बढ़ाता है। आपके जो हेयर फॉलिकल्स होते हैं उसे वो नरिश करता है, जो आगे जाके हेयर ग्रोथ को प्रमोट करते हैं। आपके बालों को सॉफ्ट और मॉइस्चराइज करता है, आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाता है, किसी भी तरीके से इन्फेक्शन से आपके बालों को बचा के रखता है। तो ये दोनों जो एप्लीकेशन थी वो एक्सटर्नल एप्लीकेशन थी विटामिन ई की। चलो अब हम बात करते हैं कि ओवरऑल बॉडी के लिए विटामिन ई किस तरीके से फ़ायदेमंद है। तो इसके लिए आपको इसका इंटरनल यूज़ करना होगा, इसका मतलब आपको इसे कंज्यूम करना होगा। तो इसे कंज्यूम करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं? तो जो सबसे पहला फ़ायदा होता है ये होता है कि आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, आपकी जो रोगों से लड़ने की क्षमता होती है उसे इंक्रीज़ करता है, आपके हार्ट का ख्याल रखता है, आपकी आई साइट मतलब नज़, नज़र को तेज़ करता है, आपकी एनर्जी स्टेमिना को बढ़ाता है, आपका जो मेमोरी पावर है, याद रखने की क्षमता है उसे बढ़ाता है। उसके अलावा ये आपके कोलेस्ट्रॉल को और ओबेसिटी को, मतलब कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, मोटापे को कम करता है। और इन दोनों से जो होने वाली बीमारियां होती है जैसे बीपी की प्रॉब्लम हो गई या शुगर की या किसी भी तरह की बीमारी होती है इन दोनों की वजह से, उसे कम करता है।
और ये जो सबसे भयंकर बीमारी होती है कैंसर, उसके भी खतरे को कम करता है। तो देखिए इसके इसके कंज्यूम करने के कितने सारे फ़ायदे हैं। बट मार्केट में जो एवॉन की ग्रीन कलर की capsules मिलती है या दूसरी capsules मिलती है जिसका ऑयल हम हेयर और स्कैल्प में अप्लाई करते हैं, आप उसे कंज्यूम नहीं कर सकते बिकॉज़ वो 400 हंड्रेड की होती है और ह्यूमन बॉडी को दिन भर में ओवरऑल 15 mg का ही विटामिन ई चाहिए होता है। तो इसके लिए आप जो है कुछ फूड source होते हैं जिसे कंज्यूम करके आप विटामिन ई ले सकते हैं। जैसे मैं आपको बता रही हूँ कुछ विटामिन ई के लिए आलमंड्स आप कंज्यूम कर सकते हैं, पीनट्स, सनफ्लावर सीड्स। अगर वेजिटेबल की बात करें तो स्पिनच मतलब पालक, ब्रोकली, पम्पकिन, टोमेटो, आप इसका यूज़ कर सकते हैं, इसे कंज्यूम कर सकते हैं। और अगर फ्रूट्स की बात करें तो फ्रूट्स में आप avocado, kiwi, mango, berries, olives, चीकू ये सब खा सकते हैं। तो ये था ओवरऑल विटामिन ई के फ़ायदे के बारे में। आप इसे खा के लगा के कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं।